Hello everyone, welcome you to all our new analysis video of bank Nifty. आज तारीख है दो मई और आज हम एनालिसिस करने वाले तीन मई के लिए कि मार्केट तीन मई को कैसे होने वाला है। हम स्पेसिफिकली बात करने वाले BankNifty के ऊपर कि BankNifty ने आज कैसा रिएक्ट किया है, मार्केट में कौन से कौन से मोमेंटम्स दिए हैं और कौन कौन से हमें लेवल्स देखने को मिले और हमें तीन मई को कौन कौन से लेवल्स हमें देखने को मिल सकती है। तो फिर उसके ऊपर हम इसी वीडियो में बात करने वाले हैं। तो हम पहले देखते हैं BankNifty ओपनिंग के साथ हम जब लाइव सेशन में थे, देखो जिसको मॉर्निंग सेशन में हमारे साथ लाइव जुड़ना है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हम मॉर्निंग सेशंस और इवनिंग सेशंस में लाइव आए तो आप हमारे साथ ज्वाइन हो सकें। तो हम देखते हैं BankNifty जब ओपन हुआ था तो एक ग्रीन कैंडल बना रहा था, तो हमने ये बात करी थी जैसे ही फर्स्ट फाइव मिनट की कैंडल के ऊपर हमें निर्भर रहना है कि अगर वो रेड कैंडल बनती है तो फिर ये वाले टेस्टिंग लेवल आज हमें देखने को मिल सकती है स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट के अंदर अंदर। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, स्टार्टिंग के फाइव मिनट की कैंडल ही ग्रीन बन रही थी, तो फिर हम अपसाइड के लिए ही गए थे, जो कि अपसाइड के लेवल्स टेस्टिंग के लिए पेंडिंग थी इस लेवल के आसपास। तो फिर हमने उसी के साथ साथ हमारी एंट्री भी प्लेस करी थी और हमने उसमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी अर्न किया था। तो फिर हम बात करते हैं, हमने ये भी बात करी थी कि जो लेवल्स है, जो मेजर लेवल्स है, ये टेस्टिंग के लिए पड़ी हुई है, मतलब यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा तो फिर ये एटलीस्ट मार्केट को इस लेवल को टच करना चाहिए। तो फिर वैसे ही किया, जैसे ही हम लाइव गए उसके दस पंद्रह मिनट बाद ही हम लाइव गए थे इस कैंडल के आसपास, जब मार्केट एक कंसोलिडेशन जोन में फंसा हुआ था, हम लाइव से हटे, वैसे ही मार्केट फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर इसी जोन्स के आसपास नजर आया। तो फिर हम बात करेंगे जब लेवल्स रिवर्सल रहती है, जो लेवल्स रिवर्सल रहती है और जिन लेवल्स के पास रिट्रेसमेंट लेवल की क्षमता रहती है और जो लेवल्स रहते हैं जहाँ पे मार्केट टेस्टिंग पेंडिंग पड़ी रहती है, तो फिर वो लेवल्स मार्केट टेस्ट करता ही है, चाहे तो उसको कितना बड़ा भी फॉल देना पड़े। जैसे कि हमने परसों भी बात करी थी कि ये वाले जो लेवल है ये टेस्टिंग के लिए पेंडिंग में है, तो मार्केट ने वैसे ही किया। ये जब लेवल टेस्टिंग में पेंडिंग में थी तो फिर मार्केट ने देखो कितना अच्छा खासा फॉल दिया हमें, डायरेक्ट फॉल दिया, ऊपर से गिरता हुआ इस लेवल के आसपास आके मार्केट ने सपोर्ट लिया और वहीं से आज रिवर्सल हुआ थोड़ा सा, और रिवर्सल होने के बाद जो डाउन साइड की लेवल्स पेंडिंग में थी टेस्टिंग में, उसको मार्केट ने टेस्ट किया। तो फिर ये होता है मार्केट की साइकोलॉजी की, जब मार्केट में लेवल्स टेस्टिंग के लिए पड़ी हुई रहती है, पेंडिंग में रहती है, तो फिर मार्केट उन लेवल्स को रेस्पेक्ट करता है, उनको टेस्ट करने के लिए जाता है और उनको टेस्ट करने के बाद मार्केट थोड़ा सा रिवर्सल होता है। जैसे यहाँ पे गिरता हुआ है और वापस रिवर्स हो गया, बाद में चाहे मार्केट साइडवेज हो जाए, लेकिन मार्केट का काम होता है कि मार्केट पहले उन लेवल्स को टेस्ट करे। तो फिर उन लेवल्स को कैसे निकालते हैं कि जो मार्केट में टेस्ट होने वाली है उसके ऊपर भी हम स्पेसिफिक वीडियो बनाने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं हमें कल कौन सी लेवल्स देखने को मिल सकती है। हम बात करते हैं मार्केट में बाई चांस अगर कोई गैप डाउन होता है या फिर मार्केट में गैप अप ओपन होता है तो हमें कैसे वर्क करना है। अभी हम बात करते हैं मार्केट में अगर गैप अप ओपन होगा या फिर गैप डाउन, या फिर मार्केट में कौन सी प्रोबेबिलिटी बनी हुई है। तो हम बात करते हैं मार्केट में हो सकता है तो कल गैप डाउन ओपन हो, हमें ऐसा दिखाई दे सकता है, या फिर फ्लैट ओपनिंग। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि नीचे के लेवल जो अभी पेंडिंग है, अच्छे से जो टेस्ट होनी बाकी है, वो अभी नीचे की एक लेवल और है जो कि अभी टेस्टिंग के लिए बची हुई है।
उन लेवल्स के मैं मार्क कर देता हूँ। फर्स्ट लेवल ये होने वाली है जो नीचे का सपोर्ट बनेगी, मेजर सपोर्ट, जहाँ से मार्केट रिवर्स हो सकता है, जैसे मार्केट आज इस लेवल से हुआ। तो फिर इन लेवल्स को आपको ध्यान रखना है कि मार्केट इन लेवल्स के आसपास आएगा तो फिर सपोर्ट लेगा, अगर सपोर्ट टूटता है दोनों का सपोर्ट तो फिर इस लेवल तक आएगा forty nine zero two four। अगर मार्केट इसको भी सपोर्ट तोड़ता है तो फिर हमें यहाँ तक का फॉल देखने को मिलेगा forty eight nine one six. Forty eight nine one six अगर टूटता है तो फिर डाउन साइड का लास्ट लेवल होने वाली है forty eight eight one three. ये तीनों लेवल्स है डाउन साइड की जो कि टेस्ट होने में अभी बाकी है, ये अभी पेंडिंग के लेवल्स में। मार्केट में इनको टेस्ट करना होगा तभी मार्केट इनको नीचे आएगा, तो फिर ये लेवल्स अभी पेंडिंग में है। यहाँ से मार्केट रिवर्सल हो सकता है, ध्यान रखें ये लेवल जो है वो रिवर्सल के लेवल से, मार्केट यहाँ से आके रिवर्स हो सकता है। अब वो मार्केट रिवर्स हो चाहे थोड़ा सा हो चाहे पूरा हो, ऐसा उसका कुछ मैंडेटरी लेवल्स नहीं है। अपसाइड की बात कर लें, अपसाइड में भी लेवल्स टेस्टिंग के लिए अभी पेंडिंग में है। टेस्टिंग में पेंडिंग में इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट ओपन होने के साथ साथ उनको टेस्ट कर लेना ही, मार्केट को थोड़ा सा साइकोलॉजी को समझना और प्राइस एक्शन को समझकर मार्केट का ट्रेंड समझकर आपको पता लगाना है कि मार्केट अब कौन से लेवल को टेस्ट करने वाला है। क्योंकि अगर सबको पता चल जाए कि मार्केट अब ये लेवल टेस्ट करने वाला है तो हर कोई पैसा बना ले बड़ा अच्छा खासा। तो अपसाइड के लेवल्स की हम बात करें तो अपसाइड में एक ये वाली लेवल्स है जो पेंडिंग में है forty nine four one four, और इसके ऊपर जो जस्ट इसके ऊपर एक लेवल पेंडिंग में है वो होने वाली है forty nine four seventy one। ये दोनों लेवल्स पेंडिंग में है। अगर मार्केट इनको रिजेक्ट करता है और जो मेजर लेवल के लिए जाता है टेस्ट करने के लिए, जो मेजर लेवल अभी टेस्टिंग के लिए बची हुई है वो बची हुई है, हम देखेंगे forty forty nine six one six की जो मेजर लेवल है ये अभी टेस्टिंग के लिए बची हुई है। तो मार्केट इसको टेस्ट करने के लिए जरूर ऊपर जाएगा और हो सकता है मार्केट इसको टेस्ट करने के चक्कर में इन दोनों लेवल्स को रिजेक्ट कर दे, टेस्टिंग होना, इनसे रिवर्स होना कैंसिल करके मार्केट अपसाइड जाता हुआ हमें दिखाई दे। तो फिर ये थी अपसाइड की लेवल्स और हमने डाउन साइड की लेवल्स की बात करी। अब बात करते हैं मार्केट गैप डाउन ओपन होता है या फिर फ्लैट ओपन होता है, तो हमें टेम्परेरी सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या करना है। जब मार्केट गैप डाउन ओपन होगा तो जो आज की क्लोजिंग है यही हमारा रेजिस्टेंस होगा। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो हमारा ये जो क्लोजिंग है यही हमारे सपोर्ट होगा और उसी के अकॉर्डिंग ही हम प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए प्राइस बिहेवियर को समझते समझते हम समझेंगे कि मार्केट अब कौन सी लेवल्स को टेस्टिंग करने वाला है। तो फिर इन लेवल्स को मार्क कर ले, ये लेवल्स बहुत ही मेजर लेवल्स होने वाली हैं। इनके अलावा मार्केट कहीं भी नहीं जाएगा, इनको मार्केट को टेस्ट करना ही होगा, अदरवाइज अप साइड के लेवल्स, अदरवाइज डाउन साइड के लेवल्स। और अगर आपको हमारे साथ लाइव स्ट्रीम में जुड़ना है मॉर्निंग में तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप हमारे लाइव सेशन में जुड़ सकें और अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकें। तो हम मॉर्निंग में भी आते हैं, इवनिंग में भी आते हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।